असम में AIUDF के साथ सीटों के मुद्दे पर कांग्रेस पार्टी में अंदर खाने बिखराव की स्थिति आ गई है, जो पार्टी में नई फूट की वजह बन गई है। असम में AIUDF के साथ गठबंधन और सीटों के बंटवारे को लेकर कांग्रेस की नेत्री सुष्मिता देव ने पार्टी से नाराजगी जाहिर की है। पश्चिम बंगाल के चुनाव में कांग्रेस और आईएसएफ के गठबंधन को लेकर देश में कांग्रेस के 22 दिग्गज नेता नाराज चल रहे हैं और पार्टी की फजीहत की वजह भी बन रहे हैं। टीएफआई पर आपका स्वागत है। मैं महिमा पांडे आपको बताने जा रही हूँ कैसे असम और पश्चिम बंगाल में कांग्रेस का AIUDF और आईएसएफ के साथ गठबंधन करना पार्टी के लिए मुश्किलों का सबब बन गया है। बीजेपी को हराने के लिए अब कांग्रेस के पास एक ही विकल्प रहता है कि वो राज्य में किसी अन्य दल के साथ गठबंधन कर ले, लेकिन अब गठबंधन में भी उसकी फजीहत अंदर खाने में हो रही है। पश्चिम बंगाल में कुछ ऐसा ही आईएसएफ के साथ गठबंधन को लेकर हो चुका है, लेकिन असम में भी गठबंधन को लेकर पार्टी में फूट पड़ती दिखाई दे रही है। असम में कांग्रेस की नेत्री सुष्मिता देव ने AIUDF को चुनाव में ज्यादा सीटें देने के पार्टी के फैसले पर आपत्ति जाहिर करते हुए पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी को इस्तीफे की पेशकश की है। समूचे देश की तरह ही असम में भी कांग्रेस की हालत बहुत पतली है। पूर्व मुख्यमंत्री तरुण गोगोई के जाने के बाद सारा काम उनके बेटे गौरव गोगोई ही देख रहे हैं। ऐसे में AIUDF को भी अपने कांग्रेस के गठबंधन में शामिल कर चुके हैं और इस गठबंधन की पार्टी AIUDF के साथ सीटों के मुद्दे पर पार्टी में अंदरखाने बिखराव की स्थिति आ गई है, जो पार्टी में नई फूट की वजह बन गई है। सीट बंटवारे के इसी मुद्दे को लेकर ऑल इंडिया महिला कांग्रेस की अध्यक्ष सुष्मिता देव ने कांग्रेस की कार्यवाहक अध्यक्ष सोनिया गांधी को इस्तीफा देते हुए पत्र लिखा है। सुष्मिता देव पूर्व केंद्रीय मंत्री मोहन देव सिंह की बेटी हैं और पूर्व लोकसभा सांसद भी हैं। सुष्मिता ऑल इंडिया महिला कांग्रेस की अध्यक्ष भी हैं। ऐसे में यह कहा जा सकता है कि वो पार्टी में एक वरिष्ठ नेत्री हैं, परंतु वो AIUDF के साथ गठबंधन को लेकर नाराज चल रही हैं। उन्होंने इस मुद्दे पर सोनिया गांधी को पत्र लिखकर नाराजगी जताई है और पार्टी की कई गतिविधियों से ही अचानक खुद को अलग कर लिया है, जो राज्य में होने वाले विधानसभा चुनाव के ठीक पहले पार्टी के लिए एक बड़ा झटका है। इस मुद्दे पर सुष्मिता देव के साथ काम करने वाले नेताओं ने बताया कि वो सिलचर में गठबंधन के साथ ही AIUDF को दी गई सीटों से नाराज चल रही हैं और इसके अलावा वह दक्षिणी असम में बंगाली बहुल इलाकों में उम्मीदवारों के चयन के मुद्दे पर भी नाराज चल रही हैं। उन्होंने गुवाहाटी में होने वाले उम्मीदवारों की चयन कमेटी की बैठक को भी अचानक छोड़ दिया था, जो कि पार्टी के लिए एक मुश्किलों का सबब बन गया है। सुष्मिता देव की बड़ी नाराजगी ये है कि AIUDF को कांग्रेस के हिस्से की 15 सीटें क्यों दी जा रही हैं। उनका कहना है कि बरखला से पार्टी विधायक रूमी नाथ को टिकट ना दिया जाए और पेपोन देव को इस सीट से उम्मीदवार बनाया जाए। देव का तर्क है कि रूमी नाथ को पिछले साल ही पार्टी विरोधी गतिविधियों के कारण पार्टी से बाहर किया गया था। हालाँकि सुष्मिता देव के इस्तीफे से कांग्रेस नेता इंकार कर रहे हैं और उनका कहना है कि ये पूर्णतः झूठ है।
पार्टी नेता तो चुनाव से पहले अपनी साख बचाने में ज़रूर लगे हुए हैं, लेकिन सच यही है कि टिकट बंटवारे के मुद्दे पर सुष्मिता देव के इस्तीफे के बाद असम कांग्रेस में पार्टी बिखर चुकी है और ये कांग्रेस के लिए बड़ी मुश्किल है, क्योंकि सुष्मिता असम कांग्रेस की एक कद्दावर नेत्री हैं और वो असम में दो फाड़ भी कर सकती हैं। कुछ ऐसी स्थिति पश्चिम बंगाल के चुनाव में कांग्रेस और आईएसएफ के गठबंधन को लेकर भी है, जिसके चलते देश में कांग्रेस के 22 दिग्गज नेता नाराज़ हैं और पार्टी की फजीहत कर रहे हैं। ऐसे में चुनाव से ठीक पहले असम कांग्रेस में फूट पड़ना कांग्रेस के लिए एक बड़ा झटका है और ये कांग्रेस को बेहद भारी पड़ने वाला है।